क्यों भटकना इधर उधर जब चैनल है आपके पास RD science decoder. This is Ikram this side, welcome to all of you in today's class. आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए बाबू, हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग लेक्चर सिक्स में थे और हम लोगों ने थर्ड टॉपिक ncert का, ठीक है, जो आपका चैप्टर है Fun With Magnets का, थर्ड चैप्टर फाइंडिंग डायरेक्शंस के बारे में हम लोगों ने अच्छे से पढ़ाई किया है ना, स्टडी करा। आइए मैं आपका एक मिनट लेके मैं उन सारी चीज़ों को एक बार रिकॉल कराना चाहता हूँ, ठीक है, ताकि आप नेक्स्ट क्लास जो आज क्लास होगी मेक योर ओन मैग्नेट, इन सब चीज़ों पे आप अच्छे से पकड़ बना सके, ठीक है। वैसे तो पिछले क्लास का कोई लिंकेज नहीं है, लेकिन फिर भी आपको मैं रिवीजन करा देता हूँ, ठीक है। देखिए डायरेक्शंस का ट्रिक हमने आपसे शेयर किया था कि न्यूज़ एक वर्ड आप याद रखना और न्यूज़ को किस तरीके से जमाना है। इसमें चार लेटर है, चार लेटर को किस तरीके से किस तरीके से उसको जमा कर और उसके बाद इससे डिपिक्ट कर लेना है ये डाटा, ये डायग्राम आपको इससे डिपिक्ट कर लेना है, ठीक है। सबसे टॉप में नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट वेस्ट है, इस तरीके से। तो ये हमारे पास चार डायरेक्शंस हो गया, ठीक है। और चाइना है ना, चाइना एक देश है, ठीक है, एक कंट्री है, वहाँ पे राजा हुआ करता था ना, राजा महाराजा, उसका नाम था हुआंग टी। उसके पास एक चैरिएट था, ठीक है, रथ था, जिसपे एक स्टैचू लगा हुआ था लेडी का। और उस स्टैचू की खासियत ये थी कि उसका जो एक हैंड है, उस, उस स्टैचू का, उस स्टैचू का एक जो हैंड है ना, वो हमेशा किस डायरेक्शंस में पॉइंट आउट करता था, साउथ डायरेक्शंस में, जिससे राजा को मदद मिलती थी क्या, डायरेक्शंस को फाइंड आउट करने के लिए कि किस डायरेक्शंस में जाना है कि नहीं जाना है। तो एक्चुअली इसमें मैग्नेट का प्रॉपर्टीज़ है, मैग्नेट का उसमें यूज किया गया है, ठीक है। और जब भी हम एक बार मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड करेंगे, फ्रीली सस्पेंड का मतलब क्या कि उसको हम रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे हैं, उसको हम आ, किसी भी डायरेक्शंस में मूव करने के लिए अलाउ कर रहे हैं, है ना। वो आसानी से किसी भी डायरेक्शंस में मूव कर सकता है, इंडिपेंडेंट है ना, उसका मूवमेंट, उसका मोशन, उसका आ, जो मूवमेंट है उसको हम रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो जब भी, जब भी आप बार मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड करोगे ना, तो वो खुद को, खुद को अलाइन कर लेता है नॉर्थ साउथ डायरेक्शंस में, ठीक है। ये बात मैंने बताई थी आपको। और जो पोल्स है, वो पोल्स का जो नेमिंग है, नॉर्थ साउथ पोल ही क्यों नेमिंग किया गया है, वो इसका एक आधार ये है, जैसे डायरेक्शंस है, ठीक है। तो मैग्नेट का ये वाला जो पार्ट है ना, ये हमेशा नॉर्थ डायरेक्शंस में खुद को पॉइंट आउट करता है, हमेशा नॉर्थ डायरेक्शंस में खुद को अलाइन करता है, रखने की कोशिश करता है। इसीलिए हम लोगों ने इसका नाम रख दिया नॉर्थ सीकिंग एंड या फिर नॉर्थ पोल, ठीक है। फिर उसी तरीके से साउथ पोल के बारे में भी है, ठीक है। जितने भी मैग्नेट्स हमारे पास है जनरली, है ना, लगभग मैग्नेट्स के पास दो पोल होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल्स, ठीक है।
और यही खासियत, ये जो प्रॉपर्टी है, ऐसे मैं लास्ट क्लास में है ना, लेक्चर एट में, आज तो लेक्चर सेवन है, लेक्चर एट में मैं मैग्नेट की प्रॉपर्टीज़ पे भी बात करूंगा, उसके यूजेस पे भी बात करूंगा। अभी कर लेना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ समझाना है आपको, लास्ट में वो चीज़ हम कर लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका कोई पॉइंट छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल किया करते थे लोग, तो उनको जब रास्ता भूल जाते थे तो वो क्या करते थे, एक मैग्नेट को सस्पेंड कर लेते थे एक थ्रेड से। और क्योंकि मैग्नेट की प्रॉपर्टीज है, सबको पता था कि मैग्नेट खुद को नॉर्थ साउथ डायरेक्शंस में अलाइन करता है, ये उसकी खासियत है। तो इससे पता चल जाता था भैया इधर नॉर्थ है इधर साउथ है, इस तरीके से डायरेक्शंस पता चल जाता था, ठीक है। और मैग्नेट की प्रॉपर्टीज जो है ये नॉर्थ साउथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है और इसी प्रॉपर्टीज के बेसिस पे एक डिवाइस डेवलप करा गया है, उस डिवाइस को कंपास बोलते हैं। और टेक्नोलॉजी वास्ट होते गया है तो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट, डिवाइस या फिर टूल आ गया डायरेक्शन को फाइंड आउट करने के लिए, है ना। पुराने टाइम में हम लोग मैग्नेट को सस्पेंड करके थ्रेड से देखते थे इस तरीके से, ठीक है। और कंपास में मैग्नेटाइज्ड नीडल लगा हुआ है, कहीं ना कहीं वो नीडल में मैग्नेट का वर्क किया हुआ है, मैग्नेट लगा हुआ है, ठीक है। वो फ्रीली मूव कर सकता है और जब मैग्नेट है भैया तो वो स्पेशल डायरेक्शंस में ही अपने आप को स्टॉप करेगा, नॉर्थ साउथ डायरेक्शंस में, ठीक है। इस तरीके का होता है, ये वन साइड, ये नॉर्थ साइड को रिप्रेजेंट करता है, ये साउथ, ये जनरली रेड इन कलर होता है, रेड इन कलर, ठीक है। कोई भी कलर से हो सकता है, लेकिन देखा गया रेड ही कलर पॉइंट आउट किया जाता है ताकि एक पार्टिकुलर डायरेक्शंस को दिखा सके, ठीक है। हमारे पास कंपास क्या है, एक टूल है, एक डिवाइस है, इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, डायरेक्शंस को फाइंड आउट करने के लिए। अब, अब हमारे पास कंपास आ गया, हम, हम अब कब तक हम लोग मैग्नेट को थ्रेड से लगा के उसको फ्रीली सस्पेंड करेंगे, है ना। तो इन सब चीज़ों के बारे में आपको आइडिया मिल गया होगा। मैं, मैंने पूरी कोशिश करी है आपको रिवाइज कराने की, ठीक है। आइए चीज़ों को आगे बढ़ाते हुए, ठीक है ना, आज हम लोग आगे बढ़ते हैं। और ये अपने पास क्या है, लेक्चर सेवन है, ठीक है। लेक्चर सेवेंथ में टॉपिक कौन सा हम लोग पढ़ने वाले हैं आज? आज हम लोग मैग्नेट बनाएंगे, ठीक है, मैग्नेट बनाएंगे, मेक योर ओन मैग्नेट, ये टॉपिक है ना। देखिए ऐसे तो कई मेथड्स हैं मैग्नेट बनाने का, मेक योर ओन मैग्नेट, ठीक है। ncert में बिल्कुल चलेंगे हम लोग, ठीक है। चीज़ों को पहले यहाँ पे समझ लीजिए, उसके बाद आगे करेंगे प्रोसीड, ncert में चलेंगे देखने, ठीक है। देखिए पेन पेपर वाटर बॉटल लेके किसी शांति जगह पर बैठ जाइए ताकि एक एक चीज़ हम अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। आवाज़ आपको प्रॉपर मिल रही होगी, है ना, थोड़ी धीरे हो सकती है, <clears throat> ठीक है। तो क्या हम लोग बात करेंगे कि हम लोग मैग्नेट बनाएंगे, ठीक है। ऐसे तो कई मेथड्स है मैग्नेट बनाने का, लेकिन क्योंकि आप क्लास सिक्स में हैं तो छोटे से बच्चा है, है ना, थोड़ा थोड़ा बच्चा है, तो इसमें आपको एक बहुत बेसिक मेथड बताई जाएगी जिससे आप मैग्नेट बना सकते हैं। और एक मैग्नेट बनाने के लिए जो है ना आपको एक मैग्नेट की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है।
तो बस एक फन के लिए मैग्नेट बनाया जा रहा है, ऐसा कुछ एज सच कुछ बहुत बड़ा ये टर्म नहीं है, बहुत बड़ा ये कॉन्सेप्ट नहीं है, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भी नहीं वैसे देखा जाए तो, लेकिन ncert में कुछ भी डिस्कस नहीं किया गया है। हम उसको थोड़ा एक लेवल पे ले जाकर डिस्कस करना चाहते हैं और कुछ, कुछ एक टर्म भी आपको समझाना चाहते हैं, ठीक है। ये टॉपिक को मैं शुरू करूँ उससे पहले आपका दो, दो, दो तीन चीज़ जो है ना हम रिकॉल कराना चाहते हैं जो कि आपने पढ़ रखा है, ठीक है, इसको पढ़ रखा है, बस आप मेरे साथ एक बार रिकॉल करना, रिवीजन हो जाएगा आपका, ठीक है। क्योंकि एक जो टर्म है मैग्नेटाइजेशन, ठीक है, आप सुनते हो ना मैग्नेटाइज्ड नीडल, मैग्नेटाइज्ड आयरन, ये सब क्या है वो सारी बात समझ आ जाएगी आपको, ठीक है। तो उससे पहले, उससे पहले कुछ एक टर्म समझिए। जो हमारे पास भैया मटेरियल था उसकी क्लासिफिकेशन हमने दो कैटेगरी में करा था। तो जो हमारे पास मटेरियल है, ठीक है, ये आपको पता है लेकिन फिर भी आप समझना, ठीक है, समझना, क्योंकि एक बेस बनाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ ताकि वो मैं समझा सकूँ। तो मटेरियल की क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन करी गई है, किस बेसिस पे करी गई है कि वो मटेरियल जो है ना मैग्नेट को रेफरेंस मान के कि मैग्नेट में भैया ये मटेरियल चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है तो ये अलग मटेरियल हो गया, जो मैग्नेट में नहीं चिपक रहा है वो अलग मटेरियल हो गया। तो पहला कैटेगरी क्या है हमारे पास, पहला कैटेगरी है मैग्नेटिक मटेरियल का। देखो यहाँ पे मैं डिटेल नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ये लिखवा चुका हूँ मैं, ठीक है, आप देख सकते हो मैग्नेटिक मटेरियल, ठीक है, आप पिछले कई क्लास में देख सकते हो मैग्नेटिक मटेरियल। तो मैग्नेटिक मटेरियल बस एक मैं रिकॉल कराना चाहता हूं आपको, ठीक है। मैग्नेटिक मटेरियल का क्या मतलब, जो अट्रैक्ट हो, अगर मैं सिंपल भाषा में लिखूं तो ऐसी मटेरियल जो अट्रैक्ट हो किधर, टुवर्ड्स मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो, चिपके, है ना। एग्जाम्पल में जैसे आयरन, बिल्कुल आयरन हो गया, निकिल हो गया, कोबाल्ट हो गया, ठीक है बाबू, बहुत सारा एग्जाम्पल हो सकता है, ईटीसी, ठीक है। तो ये अपने पास एक कैटेगरी आ गया मैग्नेटिक मटेरियल का, जो कि अट्रैक्ट किसके तरफ, मैग्नेट के तरफ वो अट्रैक्ट होगा। दूसरा क्या हो जाएगा, non magnetic, non magnetic material, इसका उल्टा हो जाएगा, नॉन जिस वर्ड के पहले लग जाएगा मतलब समझो कि ये खासियत नहीं रखता, जैसे मैग्नेटिक नहीं है मतलब क्या है, वो नॉन मैग्नेटिक है, मतलब मैग्नेटिक वाली प्रॉपर्टीज को ये शो नहीं करेगा। मैग्नेटिक मटेरियल जो है वो अट्रैक्ट होता था मैग्नेट की तरफ, लेकिन ये do not attract, do not attract किसके तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, टुवर्ड्स मैग्नेट, है ना। एग्जाम्पल देख लीजिए, रबर, रबर हो गया, प्लास्टिक हो गया, ये सब मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, मैग्नेट इसको अट्रैक्ट नहीं कर सकता अपने तरफ, ठीक है ना। तो <clears throat> मटेरियल की क्लासिफिकेशन करी गई है दो, दो कैटेगरी में, ठीक है, एक मैग्नेटिक, दूसरा नॉन मैग्नेटिक। आई होप कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। वीडियो पॉज करके लिखना है आपको, ठीक है, लिखा हुआ है फिर भी लिखिए आप। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी ये बात, ठीक है। एक और पॉइंट मैं डिस्कस करता हूँ, फिर हम लोग, अ, इस टॉपिक में एंट्री करते हैं, ठीक है। देखिए हमारे पास जो एक तो मैग्नेट भी हमारे पास, मैग्नेट का भी क्लासिफिकेशन हमने करा था सोर्स के बेसिस पे कि हमको वो चीज़ कैसे मिलता है, एक नेचर के थ्रू मिलता है या फिर आर्टिफिशियल फॉर्म में मिलता है या मैन मेड में, ठीक है, या फिर नेचुरली हमको वो चीज़ मिलता है, जैसे एक मैग्नेटाइट था, वो नेचुरल मैग्नेट का एग्जाम्पल है। तो जो हमारे पास आर्टिफिशियल मैग्नेट है इसके बारे में समझिए कि भैया जो आर्टिफिशियल मैग्नेट है, जो हमारे पास आर्टिफिशियल मैग्नेट है उसको हम लोग कैसे प्रिपेयर करते हैं। आर्टिफिशियल मैग्नेट मतलब बहुत सारा एग्जाम्पल हो गया आपका, बार मैग्नेट हो गया, हॉर्स शू मैग्नेट हो गया, बॉल एंडेड मैग्नेट हो गया, और एक और है, अ, सिलेंड्रिकल मैग्नेट हो गया। ये सब आर्टिफिशियल मैग्नेट का एग्जाम्पल है। इसको कैसे भैया प्रिपेयर करते हैं ना, इसको प्रिपेयर करते हैं with the help of, with the help of pieces of iron, pieces of iron, मतलब आयरन के टुकड़ा के हेल्प से, है ना, आयरन के छोटे छोटे टुकड़ों के हेल्प से हम लोग, मतलब मेनली कहा जाए तो आयरन के हेल्प से जो है ना आर्टिफिशियल मैग्नेट बनाई जाती है, ठीक है, बहुत सारा प्रोसेस करके, ठीक है। तो आज हम लोग यही चीज़ समझने वाले हैं, एक मैग्नेट बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वो मैग्नेट बनाएंगे और मैग्नेट बनाने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को ही मैग्नेटाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। ये पॉइंट मुझे समझाना है, ठीक है, मैग्नेटाइजेशन समझाना है। और हमेशा जो मैग्नेट बनाई जाएगी ना वो मैग्नेटिक मटेरियल से ही बनाई जाएगी, ऐसा नहीं कि नॉन मैग्नेटिक मटेरियल से बनाया जाएगा, ठीक है। तो एक टर्म है बहुत अच्छा, मैग्नेटाइजेशन, इसको समझिए आप, ठीक है। ये नया टर्म है जो कि आपके ncert में भी नहीं डिस्कस किया गया है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, आप इसको डाइजेस्ट करने की कोशिश करना। ये एक टर्म है, इसका क्या मतलब है ना, इसका मतलब मैं समझाता हूँ। ये एक प्रोसेस है, सिंपल सिंपल समझिए, ये एक प्रोसेस है किस चीज़ का, मैग्नेट बनाने का, प्रोसेस ऑफ मेकिंग मैग्नेट। एकदम सिंपल भाषा में मैं लिख रहा हूं, ठीक है। ये एक प्रोसेस है क्या चीज का, मैग्नेट बनाने का, किसके हेल्प से, फ्रॉम मैग्नेटिक, फ्रॉम है ना, ये एम है, फ्रॉम मैग्नेटिक मटेरियल, मतलब भैया क्या समझ में आया कि मैग्नेटिक मटेरियल के हेल्प से जो है ना मैग्नेट बनाई जाती है, ठीक है। मैग्नेटिक मटेरियल का क्या मतलब? मैग्नेटिक मटेरियल का मतलब या तो आयरन हो सकता है, आयरन को हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, या फिर कोबाल्ट, निकेल, ये सब एग्जाम्पल है किस चीज़ का? मैग्नेटिक मटेरियल का एग्जाम्पल है। और मैग्नेटिक मटेरियल का क्या खासियत है? ये मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होगा, ठीक है। तो मैग्नेटाइजेशन कुछ नहीं है भैया, प्रोसेस है मैग्नेट बनाने का मैग्नेटिक मटेरियल की हेल्प से, ठीक है, फ्रॉम मैग्नेटिक मटेरियल्स। ये दोनों पॉइंट आप समझने की कोशिश करिए, वीडियो पॉज करके इसको लिखिए, फिर आगे हम डिस्कस करते हैं। आई होप कि आपने, आपने लिख लिया होगा, है ना। तो आगे हम लोग प्रोसीड करते हैं, समझते हैं भैया कि मैग्नेट कैसे, कैसे बनाया जाए, है ना, क्योंकि आप छोटे-छोटे बच्चे हो, ठीक है, तो उसी तरीके से आपको समझाई जाएगी, ठीक है। बहुत सिंपल मेथड है और आप जो है ना एक आयरन को मैग्नेट का कैरेक्टर दे सकते हैं, आप मैग्नेट, एक आयरन को मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, देखो वही एग्जाम्पल आपके, ए, टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है, ठीक है। देखिए ये अगर आयरन का एक टुकड़ा हम लोग लिए, ठीक है, समझिए सब समझ में आ जाएगा। आयरन का एक टुकड़ा लिए, इसके ऊपर क्या करेंगे, मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करेंगे। मैग्नेटाइजेशन का क्या मतलब, जैसे कोई पूछेगा मैग्नेटाइजेशन मतलब प्रोसेस है, ये मैग्नेट बनाने का एक प्रोसेस है मैग्नेटाइजेशन। उतना डिटेल में नहीं जाना है कि एक्चुअली कैसे बनता है नहीं बनता है, ये सब आपके क्लास में सीखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इतना हम लोग को पीएचडी नहीं करना है, बहुत बेसिक से भी अपग्रेड करके, है ना, बहुत बेसिक से लेके थोड़ा एडवांस तक हम लोग चले जाएंगे, लेकिन उतना डिटेल नहीं जाएंगे कि भैया अभी मुझे सिखाओ मैग्नेट कैसे प्रिपेयर करेंगे, मुझे भी घर पे करना है। नहीं, आपके सिलेबस में है ही नहीं, जो चीज़ नहीं पढ़ना है उसमें खामखा टाइम बर्बाद करना सही नहीं है, ठीक है। अगर आयरन को, आयरन के ऊपर मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करते हैं तो मैग्नेट बनाते हैं, तो ये फिर आयरन नहीं रह जाता, ये क्या बन जाता है, बिकम मैग्नेट। ये अभी हम डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको घर पे आप बना सकते हो, ठीक है। तो ये अब ये नॉर्मल आयरन नहीं रहा, ये अब मैग्नेट बन गया। और ये आयरन को हम लोग क्या बोलेंगे, यही आयरन तो भैया मैग्नेट बना है, तो ये अब आयरन आयरन नहीं रहा, इसी को बोलेंगे मैग्नेटाइज्ड आयरन। क्लियर है, मैग्नेटाइज्ड आयरन। जैसे मैग्नेटाइज्ड नीडल, कंपास में जो मैग्नेटाइज्ड नीडल की बात करी गई थी, तो वो भी एक मैग्नेटिक, जो नीडल है वो मैग्नेटिक मटेरियल है, उसको जो है ना मैग्नेटाइजेशन करके उसको मैग्नेटाइज नीडल बनाया गया है, ठीक है, उसको मैग्नेट का कैरेक्टरिस्टिक दिया गया है उसके अंदर। तो समझे, अगर आयरन को अगर हम लोग मैग्नेट बनाते हैं, मैग्नेट में कन्वर्ट करते हैं, तो वो आयरन आयरन नहीं रहा, वो मैग्नेटाइज्ड आयरन हो जाएगा, ठीक है। अगर, अगर मैं, अगर मैं एक एग्जाम्पल ले लो, अगर मैं नीडल, नीडल के ऊपर मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करता हूं, मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करता हूँ, ठीक है। ये क्या है, मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस है। तो अब ये नीडल मैग्नेटाइज नीडल बन जाएगा, मैग्नेटाइज्ड नीडल। आई आई बात समझ में? और मैग्नेट की सारी प्रॉपर्टीज जो है ना इसके अंदर आ जाएगा। तो बहुत सिंपल मेथड था, और कैसे बनाना है ये हम डिस्कस कर देते हैं। आपको वीडियो पॉज करके ये पॉइंट भी आप लिख लीजिए। आई होप कि आपको चीज़ें समझ आ गई होगी, है ना। आगे हम लोग बढ़ते हैं, और आपने लिख ली भी, लिख भी लिया है ना, लिख भी लिए होंगे आप, बहुत क्यूट स्टूडेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे हम लोग आयरन को कैसे हम मैग्नेट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। एक डायग्राम के हेल्प से हम समझाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और डायग्राम आपको ड्रॉ भी करना है, लेकिन आपको ड्रॉ करने की अलग से टाइम दी जाएगी, ठीक है। क्लियर है बात? चलिए एक हम लोग रेक्टेंगुलर, है ना, रेक्टेंगुलर शेप, शेप में एक हम लोग क्या लेते हैं, आयरन का एक पीसेज लेते हैं, ठीक है। थोड़ा थ्री डी स्ट्रक्चर हम लोग बना लेते हैं सुंदर दिखने के लिए, है ना। इस तरीके से हम लोगों ने एक आयरन पीसेस लिया है, ठीक है। ये क्या है हमारे पास, एक हमारे पास ये आयरन का एक टुकड़ा है, आयरन है, ठीक है। और इसी आयरन पे जो है ना मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करेंगे तो ये मैग्नेटाइज्ड आयरन बन जाएगा। इस पे अगर मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करेंगे, मैग्नेट बनाने का प्रोसेस इस पे करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, मैग्नेटाइज्ड आयरन। ये बात समझ आ गई, बहुत सिंपल बात है। देखो मैग्नेट बनाने के लिए घर पे आपको मैग्नेट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, एक मैग्नेट की ज़रूरत पड़ेगी। और दो पॉइंट, दो बातों का आप बहुत ध्यान रखोगे, ठीक है। एक इसके ऊपर हम लोगों ने एक बार मैग्नेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। एक बार मैग्नेट की हेल्प से आपको समझाई गई है, ठीक है। मैं कोशिश करता हूं कि मैं बनाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। देखिए एक बार मैग्नेट हम बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये अपने पास एक बार मैग्नेट है, ठीक है। थोड़ा अगर मैं इसका थ्री डी लुक देना चाहूँ तो इस तरीके से हम लोग दे सकते हैं। और इसका जो है ना नॉर्थ नॉर्थ पोल इधर है और साउथ पोल इधर है, ठीक है। आप अच्छे से ड्रॉ कर लेना इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। और ये थोड़ा उठा हुआ है, वन, वन एंड ही जो इसका नॉर्थ एंड है ना, ये आयरन पे चिपका हुआ है, मतलब लगा हुआ है, ठीक है, इस तरीके से। तो अब क्या करेंगे हम, दो बात, बातों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये, ये मैं अभी लिखता हूँ यहाँ पे, रिमेंबर आपको करना है दो पॉइंट, दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है जब भी आप क्या करो, जब भी आप मैग्नेट बनाओ, ठीक है, तो डू नॉट चेंज, चेंज नहीं करना है आपको। क्या चेंज नहीं करना, एक एक पॉइंट डिस्कस करते हैं। जैसे देखो, एक बार आपने नॉर्थ पोल रख दिया यहाँ पे, ठीक है, तो अब आप क्या करोगे, इसको आप मूव करोगे, ठीक है, इसको सटा के, मतलब घिसोगे इसके ऊपर, है ना, इसको घिसोगे, इसको मूव करते करते इधर लाओगे एक एंड को। नॉर्थ पोल अगर, नॉर्थ पोल अगर चिपका हुआ है इस आयरन के फेस सरफेस पे, तो इसको ऐसे ऐसे रगड़ते हुए लाओगे, ऐसे घिसते हुए लाओगे, घिसते हुए लाओगे सरफेस पे, फिर इसको उठा लोगे।
इसको उठा लोगे, उठा के उठा के फिर इसको यहीं पे ला के रखोगे इस तरीके से, ठीक है। फिर इसको ऐसे करते रहोगे, ये प्रोसेस करते रहना। ये प्रोसेस कब तक करना है, ये प्रोसेस आपको करना है, ये प्रोसेस जो रिपीटेशन का प्रोसेस है ना, ये ऐसे तो आपके बुक में 30 से 40 टाइम्स दिया हुआ है, लेकिन आपको इससे ज़्यादा भी करना पड़ सकता है, ठीक है। ज़्यादा बेटर रिजल्ट के लिए आप 50 बार भी कर सकते हो, 45 बार भी कर सकते हो। ये एक रफ आइडिया दिया गया है कि इतना से इतना बार आप बार बार इस चीज़ को कंटिन्यू रिपीट करते हो तो फिर ये जो सरफेस है ना, ये मैग्नेट की तरह एक्ट करने लगता है, मैग्नेट की प्रॉपर्टी शो करने लगता है। यहाँ पे कोई भी आयरन पीसेस लाओगे तो ये चिपकाने लगेगा खुद को, ठीक है। देखिए आपको दो बात ध्यान रखनी है, एक क्या कि आपको पोल ऑफ द मैग्नेट को चेंज नहीं करना है। पोल ऑफ द मैग्नेट इसको समझा देते हैं हम अभी, रुको। पहली बात है कि pole of the magnet change नहीं करना। अगर आपने नॉर्थ पोल रखा तो ऐसे मूव करते रहोगे, हमेशा नॉर्थ पोल से ही आप मूव करते रहोगे। नॉर्थ पोल को यहाँ से उठा के ऐसे ले जाओगे, फिर यहाँ से रगड़ते हुए फिर यहाँ पे लाके उठा के रख दोगे, फिर ऐसे रगड़ते हुए यहाँ तक लाके रख दोगे। ऐसा नहीं कि एक, एक बार नॉर्थ पोल से रगड़ दिए, दूसरा बार साउथ पोल को रगड़ देंगे, ऐसा नहीं है। कोई एक पोल चूज कर लो आप, एक पोल को आप चूज कर लो, जैसे नॉर्थ चूज किए आप तो नॉर्थ ही के साथ आप इसे ऐसे ऐसे करते रहो, है ना, ऐसे ऐसे बार बार करते रहो, 30-40 बार करते रहो। पहली बात है कि आपको चेंज नहीं करना है पोल ऑफ द मैग्नेट। दूसरा, दूसरा चीज़ ये नहीं चेंज करना है कि अगर एक बार आपने इस डायरेक्शंस में मूव किया तो ऐसा नहीं है कि दूसरा बार ऐसे नहीं करने लग जाना, ऐसे नहीं करना है आपको, एक ही डायरेक्शंस में मूव कराना है। ऐसे कर दिए, फिर आप उठा के लाओ, फिर यहाँ से एक बार रगड़ो, फिर उठा के लाओ, फिर एक बार घसो यहाँ पे, ठीक है। तो डायरेक्शंस भी आपको चेंज नहीं करना है, डायरेक्शंस ऑफ द मूवमेंट। जो मैग्नेट को आप मूव करा रहे हो जिस डायरेक्शंस में, जैसे अगर इस डायरेक्शंस में मूव करा रहे हो तो इसी डायरेक्शंस में आप मूव कराते जाओ, इसी डायरेक्शंस में मूव कराते जाओ, यहाँ से यहाँ तक जाओ, फिर मैग्नेट को उठा के यहाँ लाओ, फिर यहाँ से रगड़ो, फिर उठा के लाओ, फिर यहाँ से रगड़ो। तो यही कहा जा रहा है आपको कि डू नॉट चेंज, आपको चेंज नहीं करना है पोल, पहली पॉइंट पोल, दूसरा डायरेक्शंस ऑफ द मूवमेंट आपको चेंज नहीं करना है। तो फिर क्या होगा, है ना, इतना आप वीडियो पॉज करके लिख लीजिए, फिर मैं क्लियर करता हूँ आपको। आई होप कि आपने लिख लिया होगा, है ना। देखिए तो क्या होगा अब, जब आप इतना करोगे, ठीक है, जब ये करोगे तो ये सरफेस जो है ना, अब ये जो सरफेस है बाबू, इसको आपको डायग्राम को ड्रॉ नहीं करना, ये जो सरफेस बन जाएगा ना, ये आयरन था। अब ये आयरन क्या करेगा, अगर इस पे कोई भी आयरन फाइलिंग्स लाओ या फिर निकिल लाओ या फिर एक की लाओ, कुछ भी लाओ, नीडल लाओ या पिन लाओ, कुछ भी लाओ आप मैग्नेटिक मटेरियल, तो ये चिपकाने लगेगा। देखना यहाँ पे अट्रैक्ट होने लगेगा, ठीक है, अट्रैक्ट होने लगेगा, अट्रैक्ट होने लगेगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से जो आपका ये जो आयरन है अब क्या बन गया, मैग्नेट बन गया। तो बहुत सिंपल मेथड डिस्कस किया गया है, ठीक है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये ज़्यादा देर तक नहीं रह पाता है, ये जो इसके अंदर जो प्रॉपर्टीज आ गई मैग्नेट का, ये ज़्यादा देर तक नहीं रहता है, फिर ये ख़त्म हो जाता है, है ना। तो ऐसी फन के लिए आपको कि आप घर पे बना सकते हो, ये आपको इसलिए बताया गया है, ठीक है।
एज सच ऐसा नहीं है कि आप इस तरीके से रिपीट करोगे तीस चालीस बार पचास बार और आयरन बन जाएगा मैग्नेट, ठीक है, वो पूरा मैग्नेट का प्रॉपर्टी शो करने लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सोचो कि थोड़ी देर के लिए ही ये आयरन के अंदर मैग्नेट का प्रॉपर्टीज आ गया, मतलब ये मैग्नेटिक मटेरियल को अट्रैक्ट करने लगा। इसके पीछे थोड़ा सा लॉजिक मैं देने की कोशिश करता हूँ। देखो आपको ये आयरन कैसे बना मैग्नेट, सोचो सोचो सोचो, ये आयरन कैसे बना मैग्नेट। ये मैग्नेट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जो कुछ भी है, ठीक है, बस इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या होता है भैया अभी आपको नहीं समझना है, बस ये समझो कि इसके अंदर जो पार्टिकल्स है, ठीक है, इसके इस, इस सरफेस के ऊपर अलाइन हो गया है, मतलब इसकी जो प्रॉपर्टीज है ये इस पे आके अलाइन कर दिया गया है। सिंपल भाषा में समझो, इस जो मटेरियल से बना हुआ है ना, तो इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो गया, मतलब शिफ्ट हो गया, इसीलिए थोड़ी देर के लिए जो है ना अलाइनमेंट हो गया, इसमें आके जो मटेरियल की प्रॉपर्टीज है वो आके फिक्स हो गया, इसलिए आपको जो है ना मैग्नेटिक मटेरियल सटते हुए नज़र आ रहा है, मैग्नेटिक मटेरियल उस पर ऐसा लग रहा है कि इसमें सटा हुआ है, ठीक है। इस चीज़ को परमानेंट ये इफेक्ट आप नहीं देख सकते हो, ऐसा नहीं है कि तीस चालीस बार आपने करा और बहुत टाइम तक, लंबे समय तक आप इस आयरन को मैग्नेट की तरह यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। धीरे धीरे प्रॉपर्टी जो है ना खो जाएगी, क्योंकि, क्योंकि ये एक्चुअली में आयरन है नहीं, ये बहुत सिंपल मेथड से बनाया गया है, है ना, फ्रिक्शन करा के रगड़ के इस प्रोसेस के तहत बनाया गया है। तो एज सच कोई ये अच्छा प्रोसेस नहीं है मैग्नेट बनाने का, ठीक है। और भी कई मेथड्स है, उन सब चीज़ों के बारे में आपको अभी सीखने की ज़रूरत नहीं है। आपके फन के लिए, आपके इंजॉय के लिए जो है ना आपको ये चीज़ बताई गई है। आइए, ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ एक जो टर्म मैंने समझाई है आपको वो चीज़ ध्यान रखना। मैग्नेटाइजेशन नई चीज़ है, ठीक है, मैग्नेटाइजेशन का ख्याल रखना आप कि मैग्नेटाइजेशन क्या होता है। आइए आपको मैं ncert की तरफ ले चलता हूँ और ncert में मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से, ठीक है, मैग्नेट बनाया गया। देखो यही कर रहा है ना, आपके डायग्राम में भी दिया हुआ है, देख सकते हो आप कैसे एक सरफेस को रख के इसको रगड़ा जा रहा है ना, रगड़ रगड़ा जा रहा है, यहाँ पे फ्रिक्शन कराया जा रहा है, ऐसे बार बार रिपीट करने पे फिर ये प्रॉपर्टी शो करने लगेगा, ठीक है। ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप पढ़े भी होंगे तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये सारी बात हम डिस्कस कर दी आपसे। देखो ये एक्टिविटी के लिए आपको लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल भाषा में समझ लो कि क्या है कि ये देखो ये जो नीडल है, इस भी ये नीडल को मैग्नेटाइज नीडल बनाया गया है, ठीक है, मैग्नेटाइज नीडल बनाया गया है। कैसे? इसमें मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस करके। और ये पता है आपको कि ये जो मैग्नेट है ये एक तरह का मैग्नेट की तरह एक्ट करेगा, तो ये खुद को हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शंस में अलाइन करेगा, ठीक है। ये फोम है, फोम को रख के ये हमेशा एक डायरेक्शन में अलाइन करेगा, तो इससे आप डायरेक्शन फाइंड आउट कर सकते हो। ये कंपास बनाने की कोशिश करी जा रही है।
इस पे आपको फोकस नहीं करना है और घर पे बनाने की भी कोशिश नहीं करना है, क्योंकि इससे कुछ सीखने को मिलेगा है नहीं, ठीक है, कुछ भी सीखने को नहीं मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे देखो आप मैग्नेट की प्रॉपर्टीज़ की बात करी गई है कि जब नीडल में अगर मैग्नेटाइजेशन करेंगे तो वो मैग्नेटाइज नीडल बन जाएगा, और मैग्नेटाइज नीडल बन जाएगा मतलब मैग्नेट की प्रॉपर्टीज आ जाएगा, तो ये खुद को नॉर्थ साउथ डायरेक्शंस में अलाइन कर लेगा। एज सिंपल एज that, इतना समझना भी नहीं है इसमें, ठीक है। ये मत सोचना आपकी ये पॉइंट आपको छोड़ दिया गया है, ठीक है, बिल्कुल समझा दिया गया है, इसमें कुछ भी समझने की बात है ही नहीं, ठीक है। बस एक टॉपिक बचा है, बस ये attraction and repulsion between magnets, ठीक है, ये मैं कल करा दूंगा आपको, ये टॉपिक हम लोग कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। फिर हम कल डिस्कस करेंगे कि फिर आगे हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, ठीक है। आइए, सबसे इंपॉर्टेंट काम है आपका होमवर्क। पहला है कि लेक्चर वन से आप टिल नाउ, अब तक जब तक आप रिवाइज नहीं करोगे, ठीक है, तब तक का चीज़ें को है ना, चीज़ों को आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाओगे, समझ नहीं पाओगे। पहला होमवर्क है। दूसरा, आप टॉपिक पाँच जो है ना, five topic attractions and repulsion between magnets, ये आप टर्म, ये टॉपिक आप पढ़ के आना, नहीं भी समझ में आएगा तो मैं अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा, कल नेक्स्ट क्लास में अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है बाबू। चलिए, आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर होगी। हम लोग क्लास को यहीं वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अच्छा खाना खाएं, always keep your mother happy. जय हिंद।